नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल पे और हम पढ़ रहे थे मैथेमेटिक्स और हमने एक चैप्टर कंप्लीट कर लिया है फैक्टर्स उससे पहले हमने क्लासिफिकेशन आफ नमबर्स किया था यूनिट डिजिट नमबर हमने स्टार्ट कर रखा है पहली क्लास उसकी हो चुकी है अगर आपने नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको वहां क्लास से आप क्लिक करके पहले उस क्लास को देख लेना फिर आगे यह क्लास देखना दूसरी क्लास ठीक है और आपको अगर पीडिएफ चाहिए तो आप टेलेग्राम ग्रूप जाइन कर सकते हैं नाम है मैट्स भाइट परदीब साब यहां से आपको पीडिएफ मिल जाएगी जो भी कॉश्चन है उनकी पीडिएफ मिल जाएगी और जो सॉलूशन है उसका उसकी भी पीडिएफ मिल जाएगी तो बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है और सारी चीज़ें बिल्कुल क्लियर करेंगे अच्छे से तो हम स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना और कॉमेंट करके अगर कोई भी तो हमने पड़ा था फेक्टर्स के बारे में मल्टिप्लिकेशन के बारे में अडिशन के बारे में और आज हम पढ़ेंगे एक्स टू दे पावर एन के बारे में जब हम पढ़ते हैं तो इसका मतलब क्या है कि हमें कोई भी नंबर दिया हुआ होगा इस तरह ऐसे नंबर दे रखा है उसकी पावर दे रखी है कुछ भी तो आपको बताना है कि जी यूनिट इसको सॉल करने के बाद यानि पावर दे रखी है 71 यानि इसको 71 बार मर्टिप्लाई करने के बाद में यूनिट डिजिट के आएगा तो इस तरह के कुश्चन आज हम देखेंगे ठीक है चला कोई भी नंबर हम लिखते हैं यह लिखा हमने यह लिखा यूनिट प्लेस पे कौन-कौन से नंबर आ सकते हैं तो आपको पता है वन तू जिरो वन तू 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 तू फर यूनिट प्लेस पे तो जीरो यह आएगा ना यह सब नंबर आ सकते हैं और अगर इनके बारे में हम पढ़ लें किसी पैटरन क्या बनता है तो हमें अंसर करने में आसानी हो जाएगी ठीक है तो हम सबसे पहले पेर उठाते हैं यहां से जीरो वन फाइव और सिक्स जीरो वन फाइव और सिक्स इस केस में क्या होता है देखो जीरो के केस में यानि दस की पावर एक है आपके पास दस होगा दस की पावर दो सो हो जाएगा दस की पावर तीन हजार हो जाएगा कहने का मतलब क्या है कि अगर आपके पास बीस की पावर दो है तो आप लिखोगे 400, यानि करते क्या हो, जितनी पावर है उतनी बार ही पीछे 0 लगा देते हो न, यानि 0 के case में तो चाहे कितनी भी पावर हो, अगर unit place पे आपका 0 है, फिर चाहे उसकी कितनी भी पावर हो, अंस्वर क्या देगा last में, unit place पे क्या आएगा, 0 ही आएगा, ठी इसी तरह है, 11 की पावर 1 करते हो, 11 होता है, 11 की पावर 2, 121, 11 की पावर 3, 1300 करते हो, कहने का मतलब क्या है, 11 की पावर 7 होगी, तो 11 को 7 बार गुना करोगे न, यही करना होता है, 11 को कितनी बार गुना करना है, 7 बार गुना करना है, यानि आप unit place वारे digit को उठाओगे, और multiply करके अंस्वर दोगे unit place वारे digit अगर आप उठाओगे तो एक को ही बार-बार multiply करना है और एक को ही बार-बार multiply करना है इसका मतलब क्या है कि एक की multiply जब एक के साथ होती है तो अंस्वर भी क्या आता है एक ही आता है पाँच की पावर तीन शो पचीसह पाइस की पावर चार शी शो पचीसद यानी आपने देखा चाहे उनेамरे कितनी हो यानि चाहे 5 आपस में कितनी भी बार multiply हो रहा हो unit digit क्या देगा 5 ही देगा हमने ये भी पढ़ा था कि अगर 5 को odd number से गुना करते हैं तो 5 भी तो एक odd ही number है ना तो आप कहोगे किजी हमें ये दिया है 35 की power 10 यानि 35 को कितनी बार गुना करना है 35 को 10 बार गुना करना है 35 को 10 बार गुना करना यानि आपको तो unit digits से मतलब है unit digit आपने उठाया 5 को 10 बार गुना करना है और 5 जब तक odd number से गुना होता रहेगा answer क्या देगा answer तो 5 ही देगा तो आपने देखा कि चाहे power कितनी भी हो यूनिट प्लेस पर अगर 5 आ रहा है तो अंस्वर यूनिट प्लेस पर क्या आएगा पांच वी आएगा ठीक है अब बात करते हैं 6 की 6 के केस में क्या होता है 6 की पावर 1 करोगे 6 आएगा 6 की पावर 2 करोगे 36 आएगा 6 की पावर 3 करोगे 216 आजएगा 6 की पावर 4 करोगे 1296 आजएगा ठीक है 6 की पावर 5 करोगे इसको फिर से 6 से multiply करना है चिकुचिकुच 36 आएगा फिर से 6 आएगा यानि चाएगा पावर कितनी भी हो 6 की वहाँ भी क्या आ रहा है unit digit unit digit आ रहा है आपका 6 यानि 0 1 5 और 6 के केस में एक 0 1 5 और 6 के केस में क्या होगा unit digit आपका क्या रहेगा unit digit same रहेगा unit digit क्या रहेगा same रहेगा जो आपका unit place पे होगा वही आपका अंसर होगा चाहिए पावर कितनी भी हो ये चीज हम देख चुके हैं यहाँ पर अगर आपसे question पुछा जाए अगर आपसे question पूछा जाए अगर आपसे question पूछा जाए 825 की power आपको दे दे 121 और गुना कर रहा है 7826 की power 121 से ठेक है और आपसे कही unit digit number क्या होगा यहाँ से आपको बताना क्या है unit digit number क्या होगा इकाई का अंक क्या होगा तो आप कहोगे कि यहाँ पर 5 आ रहा है power चाहिए कितने भी हो यहाँ से तो unit digit 5 ही आएगा यहाँ पर 6 आ रहा है, power चाहिए कितनी भी हो, unit digit 6 आएगा, दोनों की multiply करनी है, 5 को 6 से multiply करोगे 30, और उसका unit digit क्या, 0, उसका unit digit क्या होगा, 0 तो बहुत simple चीज़े हैं, अगर आप आसानी से समझ जाओगे, अगर आप देखोगे चीज़ों को तो अराम से समझ जाओगे, इसक बहुत अच्छे-चे बढ़िया-बढ़िया कोशन लगा है, ठीक है, चला, अब हम बात करते हैं, हमने 0, 156 की बात कर ली, 4 और 9 की बात करते हैं, 4 और 9 के केस में क्या होता है, तो 4 की power एक करते हो, 4 आता, 4 की power 2 करोगे, 16 आएगा, 4 की power 3 करोगे, 64 आएगा, 4 की power 4 करोगे, एक हजार, 24, चार की power 6 करोगे, 46, आएगा, यहां से unit place देखें तो, 4, 6, 4, 6, 4, 6, यानि पहले आया, 4, फिर 6, फिर 4, फिर 6, यानि साइकली सिटी कितने की बन रही है, 2 की बन रही है, रिपिटिशन कहां से स्टार्ट हो रहा है, 2 के बाद स्टार्ट हो रहा है, तो हम इस चार की power को किस में divide कर सकते हैं, अगर 2 के बाद साइकली सिटी आ रही है, तो आप कहोगे कि जी power हम odd और even में divide कर सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं, sum और wisdom में power को देख सकते हैं, देखो, यहां से चार की power जब odd है, तो क्या आ रहा है, चार आ रहा है, और जब चार की power even है, तो unit place पे क्या आ रहा है, चार की power जब भी विसम होगी, तो 4 आएगा, और चार की power जब भी sum होगी, तो 6 आएगा, यहां से हमें साफ दिखाई दे रहा है, कि हमेशा ऐसा ही होगा, अगर याद ना रहे, तो आपको पता है, even odd देखना है, और जब भी आपको आपने देखा, चार की power क्या है, 121 लिखा हमने, तो आप आप काओगे, odd है जी, तो 4 की power, odd लेकर के देख लो, 4 की power, 1,4 होता है, आपने देखा, 4 की power, 256 दे रखी है, आपने देखा, पावर, even है, even power में क्या होता है, तो 4 की power, 2,400 के, 16,06 होता है, ठीक है, तो आप याद रख सकते हूँ, अब 9 के case की बात करते है, 9 में क्या होता है कि नो के केस में आपको क्या चीए तो आपके नो की पावर एक नो होगा नो की पावर दो इक एक होगा नो की पावर तीन साथ सो नतीस का नो होगा नो की पावर चार फिर नो को नो से मल्टिप्लाई करोगे तो एक आएगा क्योंकि 3 power तक तो यहां है ना 739 को 9 से multiply करोगे तो निमनी में 80 का एक ही आएगा ना उसके बाद में 5 power करोगे तो फिर से 9 6 power करोगे तो फिर से 1 यानि cyclicity कितने की है cyclicity वही है 2 की तो 2 की cyclicity जब होगी तो आपको क्या करना है आपको देखना है even odd की power even है के power odd है power sum है के भी sum है जब power even होगी तो एक आएगा और power odd है तो no आ रहा है यह हमें साफ दिखाई दे रहा है यहां पर और हम answer कर देंगे अब इसके question देखते हैं किस तरह से आ सकता है देखाई चार की power एक नो की power दू चार की power तीन नो की power चार चार की power पाँच और इसी तरह आपको दे रहा है चार की power 99 नो की power आपसे पूछा unit digit number क्या होगा इस equation को expression को अगर हम solve करते हैं तो आपको पता है कि चार की power यहां पर जितनी भी दे रखी है वो क्या है ओड है यहां से यहां तक कितने number है यहां से यहां तक 100 number है कितने हैं 100 है एक बार 4 आ रहा है एक बार 9 आ रहा है यानि 50 बार 4 आया होगा और 50 बार ही क्या आया होगा 9 आया होगा तो 50 बार 4 आया है और सब की power ओड है तो 4 की power जब ओड होती है तो क्या होता है unit digit number क्या आएगा 4 ही आएगा यानि यहां से कितनी बार 4 गुना 4 गुना 4 यानि जो भी नंबर यहां से बनते जाएंगे उनके यूनिट प्लेस पे डिजिट क्या होगा चार होगा तो हमें तो यूनिट प्लेस वाला ही चाहिए ना यानि चार को कितनी बार मल्टिप्लाई करना पड़ेगा पचास बार ठीक है और अगर नो वाले की बात करें तो पावर है एवन नो का स्केयर नो की पावर चार तो यूनिट डिजिट क्या होता है एक होता है तो इसको भी कितनी बार गुना किया होगा अगर यहां से मैं अलग अलग लिखूं तो आप कहोगे जी फिर लिए चार आएगा फिर चार आएगा फिर एक आएगा फिर चार फिर एक इसी तरह चलता रहेगा यानि पचास बार चार आया और एक कितनी बार आया वही एक भी आया पचास बार तो पचास बार एक को गुना करने पड़ तो कोई फरक नहीं पड़ता आप लिख भी सकते हो चार को पचास बार कर रहे हैं कि पावर पचास कोई फरक नहीं पढ़ने वाला अब चार की पावर क्या है चार की पावर इवन होगी गलती क्या करेंगे बच्चे इसका अंसर चार कर देंगे कि चार और एक की गुना हो रही है लेकिन चार नहीं हा रहा है क्यों क्योंकि चार की पावर क्या होग चार की पावर एक, प्लस में नो की पावर दो, प्लस चार की पावर तीन, प्लस नो की पावर चार, अब टू, चार की पावर 99, प्लस नो की पावर हेंट्र, इसका अंसर क्या होगा, तो आपका होगे किजी वही है चीजें, लेकिन मल्टिप्लाई की जिगह क्या आ गया, प् फिर चार फिर एक और इसी तरह चार और एक यानि यहाँ पर चार कितनी बार आया होगा तो चार आया होगा पचास बार और जुड रहा है इसका मतलब क्या है कि जी चार पचास बार जुड रहा है और एक कितनी बार तो एक भी पचास बार तो यह कितना हो गया यह हो गया जी दो सो और यह कितना हो गया पचास तो टोटल कितना हुआ दो सो पचास यूनिट डिजिट क्या है जीरो है ठीक है तो इस तरह की कोशन आप से कुछ ले जाते हैं बच्चे तो उमीद करता हूँ चीज़ें आपको समझ में आई होगी अब जो हमारा रहता है वो इसमें रहता है टू थ्री सेवन और एट यह करने के बाद में हम कोशन प्रैक्टिस करेंगे तो आपको क्लास में रेगुलर रहना है जो भी वीडियो आती ह आप देखते जाना पहली वीडियो अगर आपने नहीं देखिए है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रूप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां से आपको नोट्स और एक्स्ट्रा कोशन भी मिल जाएंगे तो बिल्कुल वीडियो में इतना ही थैंक्यू जय ही जय भार